नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, VDO Re-exam के लिए जीके और जीएस के मोस्ट एक्सपेक्टेड अति संभावित प्रश्नों की जो हम सीरीज चला रहे हैं उसमें आज हम कवर करने वाले हैं इस सीरीज का भाग नंबर 10। अभी तक आपने पिछले वीडियोस को नहीं देखा है तो उनको जाकर आप देख लीजिएगा। पिछले वीडियोस में मैंने बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करवाया है जो आपके वीडियो के री एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। इसकी जीके जीएस की प्लेलिस्ट भी बना दी गई है, उस प्लेलिस्ट में जाकर पिछले सभी वीडियोस को आप देख सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से किस कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता रहमतुल्लाह सयानी के द्वारा की गई थी? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? कांग्रेस का जो अठारह सौ छियानवे का अधिवेशन था जिसका आयोजन किया गया था कलकत्ता में, इसकी जो अध्यक्षता है रहमतुल्लाह सयानी ने की थी तथा इसी कलकत्ता अधिवेशन में ही पहली बार वंदे मातरम गाया गया था। तो ये फैक्ट भी आप याद रखिएगा, अठारह सौ छियानवे का जो कलकत्ता अधिवेशन था जिसकी अध्यक्षता रहमतुल्लाह सयानी ने की थी, इसी कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार वंदे मातरम गाया गया था। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये फैक्ट है जो मैंने आपको बताया है। इसके अलावा अन्य तीन अधिवेशन जो आपके सामने ऑप्शन में दिख रहे हैं, आइए इनके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे सारे डिटेल आपके सामने मेंशन है। 1888 में कांग्रेस का सेशन इलाहाबाद में होता है जिसकी अध्यक्षता की गई थी जॉर्ज यूले के द्वारा तथा यह जो जॉर्ज यूले था यह प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष था जो कांग्रेस का अध्यक्ष बना था। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। इसके बाद अठारह सौ छियानवे की हमने बात कर ली है। अठारह सौ सतासी में कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ पर होता है? तो आप याद रखिएगा मद्रास में होता है और इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? तो बदरुद्दीन तैयबजी के द्वारा की जाती है तथा बदरुद्दीन तैयबजी जो है पहले मुस्लिम अध्यक्ष बनते हैं कांग्रेस के। इसके बाद 1886 में जो है कलकत्ता अधिवेशन होता है जिसकी अध्यक्षता की जाती है दादा भाई नौरोजी के द्वारा। तो इसके बारे में आप याद रख सकते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, पानीपत का प्रथम युद्ध। यहाँ पे पूछा गया कि जो पानीपत का पहला युद्ध था यह कब लड़ा गया था? बहुत ही निर्णायक, बहुत ही महत्वपूर्ण यह युद्ध था पानीपत का, क्योंकि इसी पानीपत के प्रथम युद्ध ने ही किसकी स्थापना की थी? तो मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी। तो आप इसे याद रखिएगा। तो पानीपत का जो पहला युद्ध था बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य लड़ा गया था 20 से लेकर 21 अप्रैल 1526 के मध्य। तो आप इसे याद रखिएगा। तो एग्जैक्ट डेट आप याद रख सकते हैं, और 20 से 21 अप्रैल 1526 को जो है पानीपत का पहला युद्ध लड़ा गया था बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य। इस युद्ध में बाबर जीत जाता है और बाबर के द्वारा मुगल साम्राज्य की स्थापना की जाती है। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? 1526। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, जमशेदपुर शहर किस नदी के तट पर अवस्थित है?
तो जो जमशेदपुर शहर है, सिटी है, यह आपको मिलेगा सुवर्ण रेखा नदी के तट पर, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए इन चारों नदियों के बारे में बात कर लेते हैं, एक एक फैक्ट जो इंपॉर्टेंट बन सकते हैं इन चारों नदियों से रिलेटेड, इनके बारे में आइए थोड़ी थोड़ी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे हम स्वर्ण रेखा नदी के बारे में। इसका उद्गम होता है छोटा नागपुर के पठार से, जो कि झारखंड में है। जमशेदपुर जो है इसके तट पर अवस्थित है। यह नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है तथा इसकी सहायक नदियाँ कौन-कौन सी हैं? तो कांची हो गई, रारू हो गई, करकारी हो गई और दुलांग हो गई, ये सभी आपकी स्वर्ण रेखा की सहायक नदियाँ हैं। इसके बाद कृष्णा नदी इम्पॉर्टेंट है और गोदावरी नदी भी इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आपको मैं बता दूँ हाल ही में जो एग्ज़ाम हुआ था, किसका, यूपी पीसीएस का जो एग्ज़ाम हुआ था, इसी यूपी पीसीएस के एग्ज़ाम में ही इन दोनों नदियों से प्रश्न पूछा गया था, इनका उद्गम स्थल पूछ लिया गया था। तो नदियों के जो उद्गम स्थल हैं आपको पता होने चाहिए, तो नदियों के उद्गम स्थल से कई बार प्रश्न बन जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कृष्णा नदी का जो उद्गम है कहाँ से होता है, महाराष्ट्र के महाबलेश्वर के निकट से जो है कृष्णा नदी का उद्गम होता है। इसकी सहायक नदियाँ कौन-कौन सी हैं? तो कोयना हो गई, पंचगंगा, दूधगंगा, घाट प्रभा, भीमा, तुंगभद्रा, मूसी, ये सभी जो है सहायक नदियाँ हैं और कृष्णा की। इसके अलावा गोदावरी नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो नासिक जिले के त्र्यंबकेश्वर से जो है गोदावरी नदी का उद्गम होता है। इसकी सहायक नदियाँ कौन-कौन सी हैं? तो पेन गंगा, वर्धा, वेन गंगा, इंद्रावती, प्राणहिता, प्रवरा, मानेर, मंजीरा, ये सभी जो हैं गोदावरी की सहायक नदियाँ हैं। तथा जो गोदावरी है यह प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी मानी जाती है और इसे हम दक्षिण की गंगा भी कहते हैं। दामोदर नदी की अगर हम बात करें तो छोटा नागपुर के पठार से इसका उद्गम होता है। इसे हम बंगाल का शोक भी कहते हैं। अत्यंत प्रदूषित होने के कारण दामोदर नदी को जो है जैविक मरुस्थल भी कहा जाता है। तो ये सारे फैक्ट आप याद रख सकते हैं, चाहे तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अगला प्रश्न है, दुर्गम चरेऊ झील जो है किस राज्य में स्थित है? यहाँ पे दुर्गम चरेऊ झील की बात हो रही है, जो आपको बताना है कि किस राज्य में मिलेगी। तो यह जो इम्पोर्टेंट झील है आपको मिलेगी किस राज्य में? तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? तेलंगाना में। आप याद देखिएगा तेलंगाना की यह बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट झील है जिसका नाम है दुर्गम चरेऊ। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? <clears throat> ऑप्शन जो आपका ए वाला है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बारे में आप याद देखिएगा ऑप्शन ए। इसके अलावा तेलंगाना में और कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट झीलें हैं, जैसे हुसैन सागर, उस्मान सागर, हिमायत सागर, इनको भी आप याद रख सकते हैं। हुसैन सागर, उस्मान सागर, हिमायत सागर और इसके अलावा दुर्गम चरेऊ, ये चार इंपॉर्टेंट झीलों को आपको याद रखना है जो आपको तेलंगाना में देखने को मिल जाएंगी। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी?
यहाँ पे सेकेंड फाइव ईयर प्लान की बात हो रही है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना की बात हो रही है। आपको बताना है कि यह किस मॉडल पर आधारित थी। तो जो हमारा सेकेंड फाइव ईयर प्लान था, जो कब से कब तक चला था, 1956 से लेके 1961 तक चला था हमारा सेकेंड फाइव ईयर प्लान। तो इस यह किस मॉडल पर आधारित था? पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित था, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो डी है बिल्कुल सही हो जाएगा। इसमें द्वितीय पंचवर्षीय योजना में और किस पर ज़्यादा फोकस किया गया था? भारी उद्योगों और खनिजों को जो है इसमें प्राथमिकता दी गई थी। तो आप इसे याद रखिएगा, भारी उद्योगों और खनिजों को जो है द्वितीय पंचवर्षीय योजना में प्राथमिकता दी गई थी। इसी द्वितीय पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत ही बहुत सारे कारखाने, इस्पात कारखाने स्थापित किए गए थे, जैसे राउरकेला इस्पात कारखाना, भिलाई इस्पात कारखाना, दुर्गापुर इस्पात कारखाना। इनकी जो स्थापना है द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान ही की गई थी। तो ये एडिशनल फैक्ट भी आप याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्न में से नाबार्ड का मुख्यालय आपसे पूछा जा रहा है कि कहाँ पर है। <coughs> नाबार्ड का मुख्यालय आपको बताना है कि कहाँ पर है। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? नाबार्ड का जो मुख्यालय है आपको मिलेगा मुंबई में। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। 12 जुलाई 1982 को जो है नाबार्ड की स्थापना की गई थी, इसे भी आप याद रखिएगा। इसके अलावा नाबार्ड के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो के वी साजी, इनके बारे में आप याद रखिएगा, के वी साजी ये जो हैं वर्तमान में क्या हैं? तो वर्तमान में नाबार्ड के अध्यक्ष हैं। तो ये फैक्ट आप याद रख सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। तथा 12 जुलाई 1982 को जो है इसकी स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, जल बहाव को जो है निम्नलिखित में से किसकी सहायता से मापा जाता है? तो आप याद देखिएगा क्यूसेक की सहायता से। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है? तो आप याद रखिएगा सितार। सितार जो है यह यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित करने का कार्य करता है, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बारे में आप याद रखिएगा, जो सितार होता है इसका कार्य मेन क्या होता है? सितार जो है यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित करने का कार्य करता है। तो इसके बारे में आप याद रख सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा मोमबत्ती का कार्य क्या होता है? ऑप्शन ए में आप देख पा रहे हैं मोमबत्ती जो दिया गया है, इसका कार्य क्या होता है? रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में परिवर्तित करना। इसके अलावा माइक्रोफोन का कार्य क्या होता है? माइक्रोफोन जो होता है यह ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो इसके बारे में भी आप याद रखिएगा। इसके अलावा लाउड स्पीकर का कार्य क्या होता है? तो जो लाउड स्पीकर होता है यह विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित करता है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, कौन सा हार्मोन लड़ो और उड़ो हार्मोन कहलाता है?
तो आप याद देखिएगा एड्रीनेलिन, ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। एड्रीनेलिन हार्मोन को जो है हम लड़ो और उड़ो हार्मोन कहते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, शंघाई सहयोग संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो यहाँ पे एससीओ की बात हो रही है, शंघाई सहयोग संगठन की बात हो रही है, तो इसका मुख्यालय आपको मिलेगा बीजिंग में। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, बीजिंग में। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं 2001 में इसकी स्थापना की गई थी तथा बीजिंग में जो है इसका हेड क्वार्टर है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने करवाई थी? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे विक्रमशिला विश्वविद्यालय की बात हो रही है, इसकी स्थापना जो है किसके द्वारा करवाई गई थी? तो आप याद रखिएगा जो विक्रमशिला विश्वविद्यालय था इसकी जो स्थापना है धर्मपाल के द्वारा करवाई गई थी, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। धर्मपाल जो है पाल वंश का एक इम्पॉर्टेंट शासक था, इसी के द्वारा जो है विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना करवाई गई थी। इसके अलावा सोमपुरी बिहार की भी स्थापना जो है धर्मपाल ने ही करवाई थी। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, गुलामगिरी पुस्तक के लेखक कौन है? तो जो महात्मा ज्योतिराव फूले, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो सी है बिल्कुल सही हो जाएगा, इन्हीं के द्वारा गुलामगिरी नामक पुस्तक लिखी गई थी। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूची दल बदल कानून से रिलेटेड है? दल बदल कानून से रिलेटेड यहाँ पे अनुसूची शेड्यूल के बारे में पूछा गया कि वह कौन सा शेड्यूल है, वह कौन सी अनुसूची है जिसका संबंध जो है दल बदल कानून से है। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो आप याद रखिएगा एंटी डिफेक्शन लॉ की यहाँ पे बात हो रही है, दल बदल कानून की यहाँ पे बात हो रही है, तो दसवीं अनुसूची का संबंध हमारा किससे हो जाएगा? हमारे जो संविधान की दसवीं अनुसूची है इसका संबंध हो जाएगा आपके दल बदल कानून से, यानी कि एंटी डिफेक्शन लॉ से। इसके बारे में आप याद रखिएगा किस अमेंडमेंट के तहत जो है भारतीय संविधान में दसवीं अनुसूची ऐड की गई थी, तो आप याद रखिएगा जो बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम था 1985 का, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ बावनवां, बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम जो था 1985 का, इसी के तहत जो है दल बदल विरोधी जो कानून था उसको एंटी उसको दसवीं अनुसूची के अंतर्गत शामिल किया गया था। तो जो दसवीं अनुसूची थी हमारे भारतीय संविधान में, उसको बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम 1985 के तहत जोड़ा गया था। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, माँ और शिशु के बीच गले लगाना या चूमना निम्न हार्मोनों में से किसके मोचन को प्रेरित करता है? तो आप याद रखिएगा ऑक्सीटोसिन, ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, जर्मनी और पोलैंड के मध्य निम्नलिखित में से कौन सी अंतर्राष्ट्रीय रेखा अवस्थित है? तो आप याद रखिएगा हिंडनबर्ग जो रेखा है आपको जर्मनी और पोलैंड के बीच देखने को मिल जाएगी, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट अंतर्राष्ट्रीय रेखाओं को मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है जिनको आप देख सकते हैं।
रूस और फिनलैंड के मध्य मेनरहीम रेखा, जर्मनी और पोलैंड के मध्य हिंडनबर्ग रेखा, रेडक्लिफ रेखा आपको मिलेगी भारत और पाकिस्तान के मध्य, उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के मध्य अड़तीसवीं समानांतर रेखा, मैग्नीनाट रेखा आपको मिलेगी जर्मनी और फ्रांस के मध्य, उनचासवीं समानांतर रेखा आपको मिलेगी यूएसए और कनाडा के मध्य, मैकमोहन रेखा आपको मिलेगी भारत और चीन के मध्य। तो इनको आप याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बैंक नोट जारी करने वाला विश्व का पहला देश कौन था? तो स्वीडन। ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। स्वीडन जो था बैंक नोट जारी करने वाला विश्व का पहला देश था। अगला प्रश्न है, भारत में पूर्व की तरफ देखो नीति निम्नलिखित में से किस प्रधानमंत्री द्वारा प्रारंभ की गई थी? लुक ईस्ट पॉलिसी की यहाँ पे बात हो रही है, पूर्व की तरफ देखो नीति की बात हो रही है, तो इसको इंट्रोड्यूस किया गया था किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में? तो पीवी नरसिम्हा राव के कार्यकाल में, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। पीवी नरसिम्हा राव के कार्यकाल में जो एलपीजी रिफॉर्म लाए गए थे, निजीकरण, उदारीकरण और वैश्वीकरण की जो नई आर्थिक नीति थी उन्नीस सौ इक्यानवे में जो आई थी, उसको भी पीवी नरसिम्हा राव के समयकाल में ही स्टार्ट किया गया था। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, राज्यसभा में सीटों का आवंटन का प्रावधान जो है किस अनुसूची में किया गया है? तो राज्यसभा में सीटों के आवंटन से संबंधित जो प्रावधान है इसको किया गया है किस अनुसूची में? तो चौथी अनुसूची में, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे सी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। हमारे भारतीय संविधान का जो फोर्थ शेड्यूल है, जो चौथी अनुसूची है, इसका संबंध किससे हो जाएगा? तो राज्यसभा में सीटों के आवंटन से यह संबंधित है। टोटल हमारे भारतीय संविधान में वर्तमान में बारह अनुसूचियां हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, संविधान के किस भाग में पंचायती राज व्यवस्था संबंधित प्रावधान किए गए हैं? तो भारतीय संविधान का वह कौन सा भाग है, वह कौन सा पार्ट है जिसमें पंचायतों से जुड़े प्रावधान किए गए हैं? तो भाग नौ में पंचायतें आपको मिल जाएंगी, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे ए वाला जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बारे में आप याद रखिएगा, भाग नौ में आपको पंचायतें मिलेंगी, वहीं भाग नौ ए में आपको मिल जाएगा क्या, नगर पालिकाएँ मिल जाएंगी। इसके अलावा भाग नौ बी में आप यहाँ पे भाग नौ ए में मैंने आपको क्या बताया, नगर पालिकाएँ मिल जाएंगी। इसके अलावा भाग नौ बी में आपको क्या मिल जाएगा, तो सहकारी संस्थाओं को जो है, सहकारी समितियों को जो है भाग नौ बी में रखा गया है। तो इनके बारे में आप याद रख सकते हैं। इसके अलावा हमारे संविधान की जो तीसरी अनुसूची है इसका संबंध किससे है, तो तीसरी अनुसूची का संबंध हो जाएगा फंडामेंटल राइट्स से हो जाएगा। और इसके अलावा चार क, हमारे भारतीय संविधान की जो चार क यानी कि फोर्थ ए से भाग है, भाग है यहाँ पे चार क, इसका संबंध किससे हो जाएगा, तो फंडामेंटल ड्यूटीज़, जो हमारे मूल कर्तव्य हैं, जो हमारे फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं, उनको जो है भारतीय संविधान के भाग चार क में रखा गया है। वहीं मूल अधिकारों को भारतीय संविधान के भाग तीन में रखा गया है। वहीं भाग नौ में पंचायतों को रखा गया है, भाग नौ ए में जो है नगर पालिकाओं को रखा गया है और भाग नौ बी में सहकारी समितियों को रखा गया है। अगला प्रश्न है, किस वैज्ञानिक ने तत्वों की आवर्त सारणी को परमाणु द्रव्यमानों के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया था? तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? दामित्री मेंडलीव, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, भारतीय जनता पार्टी किस राजनीतिक समूह का एक हिस्सा है? तो नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, यानी कि राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन का एक पार्ट है, एक हिस्सा है भारतीय जनता पार्टी, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, रूस की संसद को क्या कहते हैं? रूस की संसद को क्या कहा जाता है? तो रूस की संसद को हम बोलते हैं ड्यूमा, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके अलावा अन्य देशों की संसदों को भी आइए देख लेते हैं, एग्जाम में यहाँ से प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। तो रूस की संसद को हम ड्यूमा कहते हैं, इजराइल की संसद को हम नेसेट कहते हैं, ईरान की संसद को हम मजलिस कहते हैं, जापान की संसद को हम डायट कहते हैं, जर्मनी के बुंडेस्टैग, यूक्रेन के वर्खोवना राडा, नेपाल की संसद को राष्ट्रीय पंचायत। इसके अलावा मलेशिया की संसद को हम पार्लियामेंट कहते हैं, यूएसए की संसद को हम कांग्रेस कहते हैं, अफगानिस्तान की संसद को सूरा कहा जाता है और इसके अलावा बांग्लादेश की संसद को जो है जातीय सरकार कहा जाता है। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इंपॉर्टेंट यह स्लाइड आपके एग्जाम के लिए है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस किसके बारे में है? तो हमारे भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस है इसका संबंध हो जाएगा कार्यालय भाषा के रूप में हिंदी से, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो सी है हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आरबीआई का नेशनलाइजेशन, आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो आप याद रखिएगा 1935, 1 अप्रैल 1935 को जो है आरबीआई की स्थापना की गई थी और आरबीआई का जो राष्ट्रीयकरण था 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। तो ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। तथा वर्तमान में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास जो है वर्तमान में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर हैं। तथा किस एक्ट के तहत आरबीआई की स्थापना की गई थी? तो आरबीआई का जो अधिनियम था आरबीआई एक्ट 1934 के तहत जो है आरबीआई की स्थापना की गई थी 1 अप्रैल 1935 को। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार देविका रानी को किस वर्ष प्रदान किया गया था? महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको बताना है कि जो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार है, जो काफ़ी प्रतिष्ठित पुरस्कार है फिल्म जगत का, यह देविका रानी को किस वर्ष प्रदान किया गया था? तो आप याद रखिएगा जो पहला दादा साहेब फाल्के पुरस्कार था यह देविका रानी को उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया था, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी वाला है बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बारे में आप याद रखिएगा उन्नीस सौ उनहत्तर में। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, पूना पैक्ट किस वर्ष में हस्ताक्षरित किया गया था? पूना पैक्ट की यहाँ पे बात हो रही है।
तो पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर किए गए थे 1932 में। ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पे डेट आप देख पा रहे हैं एग्जैक्ट 24 सितंबर 1932 को जो है पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर किए गए थे। बी आर अंबेडकर और महात्मा गांधी के मध्य यह समझौता हुआ था तथा इस पैक्ट पर महात्मा गांधी के बिहाफ पर किसने हस्ताक्षर किया था? तो मदन मोहन मालवीय ने। मदन मोहन मालवीय ने जो है महात्मा गांधी के स्थान पर इस पैक्ट पर हस्ताक्षर किए थे, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, हिंदी भाषा के लिए सर्वप्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको प्रदान किया गया था? तो हिंदी भाषा के लिए जो पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार था यह 1968 में दिया गया था। किसको? तो सुमित्रा नंदन पंत को। ऑप्शन आपका यहाँ पे जो ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। इनकी किस रचना के लिए? तो चिदम्बरा के लिए। इनकी जो रचना थी चिदम्बरा, इसी के लिए जो है हिंदी भाषा के लिए पहला जो ज्ञानपीठ पुरस्कार था वह दिया गया था। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। इनका क्या नाम था? तो सुमित्रा नंदन पंत नाम था। इसके अलावा कुछ अन्य फैक्ट को भी देख लीजिए यहाँ पे <clears throat> जो ज्ञानपीठ पुरस्कार से रिलेटेड हैं। तो जो पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार था किसको दिया गया था? तो पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार 1965 में दिया गया था जी शंकर कुरूप को। ये किस भाषा के लेखक थे? तो ये मलयालम लैंग्वेज के लेखक थे। इसके अलावा 1976 में बंगाली उपन्यासकार आशा पूर्णा देवी ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली महिला बनी थी। तो पहली महिला अगर आपसे पूछ ले कि ज्ञानपीठ पुरस्कार पहली बार किस महिला को दिया गया था, तो 1976 में आशा पूर्णा देवी को दिया गया था। ये बंगाली लेखिका थी, तो इनके बारे में आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, आधुनिक आवर्त सारणी में हॉरिजॉन्टल रोज यानी कि 36 पंक्तियों को हम क्या कहते हैं? <clears throat> तो आधुनिक आवर्त सारणी में 36 पंक्तियों को क्या कहा जाता है? तो इनको हम आवर्त कहते हैं, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, आवर्त। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं आवर्त सारणी में 36 पंक्तियों को हम आवर्त कहते हैं। वहीं आवर्त सारणी की जो ऊर्ध्वाधर पंक्तियाँ होती हैं उनको हम समूह के नाम से जानते हैं। तो यह हमारा लास्ट प्रश्न था आज की जीके जीएस के इंपॉर्टेंट प्रश्नों का। आई होप यह वीडियो आपको पसंद आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.